आज हम लोग वाई पर चर्चा करेंगे कि जो हम कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, why we are doing what we are doing, okay. और फिर इस चीज़ को हम इसलिए डिस्कस करना चाहते हैं ताकि हम एक थिंकिंग डेवलप कर सकें। जैसे अभी हम जो जीवन शैली है हमारी, जो हमारी लाइफस्टाइल है, उसमें हम सिर्फ और सिर्फ हम अपने मटेरियल डिज़ायर्स और अपने मटेरियल एग्जिस्टेंस के लिए क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। बट हम लोग जो एक्चुअल में हैं, हमारा जो रियल एग्जिस्टेंस है, हमारा जो असली स्वरूप है, अगर हमें उसको जानना है या हमें उसकी तरफ आगे बढ़ना है तो we need to question the real why. Okay, so उसी पे आज हम डिस्कस करेंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग अपनी आंखें बंद कर लें and just listen to the fairy tale. Okay, do not use your logical brain, do not use your analytical brain, just relax and listen. Okay, so अपनी आंखें बंद कर लीजिए, बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए। एक लंबी गहरी सांस लीजिए and release everything. Release all the thoughts, whether positive or negative. Just be silent. Just be an observer. Stay silent. थोड़ी देर के लिए हम अपने आप को बाहर से खींच कर अंदर की तरफ लाएंगे। Try to focus at the center of the chest. आंखें बंद करके अपने ध्यान को अपने चेस्ट के सेंटर पर लाएंगे। That is the place of our heart chakra, the seat of our soul, and just listen.
सो आज हम एक बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर ढूंढने जा रहे हैं। मे बी शायद हमें आंसर मिले ना मिले, वो बात की बात है, बट हम सोचने जा रहे हैं, हम अपनी सोच को एक विस्तार देने जा रहे हैं, हम अपनी सोच को एक नया मोड़ देने जा रहे हैं। इसके लिए हम अपने चाइल्डहुड में जाते हैं, जब हम बहुत छोटे थे। अपने उस टाइम के बारे में सोचिए, जब आप बहुत छोटे थे तो आपको क्या चीज़ें चाहिए होती थी? आपको अपने मन के टॉयज़ चाहिए होते थे। आप चाहते थे कि आपको चॉकलेट्स मिले, चिप्स मिले, या जिस भी चीज़ के लिए आपको एक अट्रैक्शन फील हुआ, आप वो चाहते थे कि आपको मिल जाए, वो टॉय मिल जाए, वो चॉकलेट मिल जाए, वो ड्रेस मिल जाए, राइट? और जब वो मिल जाती थी तो हमें बहुत खुशी होती थी। सो वो एक इच्छा जो हमारी बचपन में थी, उसके पीछे का वाई क्या था? अगर हमें कोई चॉकलेट चाहिए या कोई टॉय चाहिए तो वो क्यों चाहिए था हमें? आप अपने आप से पूछिए कि वो आपको क्यों चाहिए था उस समय। क्या आपको ऐसा लगा कि आप उससे खेलेंगे तो आपको अच्छा लगेगा? आप उससे खेलेंगे तो आपको क्या चीज़ मिलेगी? You will be happy, right? आपको एक सेटिस्फैक्शन मिलेगा, आपको हैप्पीनेस मिलेगा। तो बचपन में हम जो भी कर रहे थे, that was to be happy. अगर हमारे किसी फ्रेंड के पास कुछ सामान था तो हमें लगता था कि हमारे पास भी वो हो जाए, वो हमें मिल जाए। पर क्यों मिल जाए? वो सामान आ जाएगा तो क्या होगा? We'll be happy, right? तो बचपन में हम जो भी कर रहे थे वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए कर रहे थे? To be happy. फिर चलिए और आगे बढ़ते हैं। हम स्कूल गए। स्कूल डेज में हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स थे। हम चाहते थे कि हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स बने, हम सबके साथ खेलें। फिर हम पढ़ाई में हमारा एक कंपटीशन डेवलप होने लगा। हम चाहते थे कि हम स्कूल में फर्स्ट आएँ, हम एक्सेल करें।
Now let's start questioning why. क्यों चाहते थे, क्यों हम फर्स्ट आना चाहते थे, क्यों हम क्लास में एक रैंक होल्ड करना चाहते थे? क्योंकि हमें लगता था कि अगर हम क्लास में फर्स्ट आएंगे तो it will make my teachers proud, it will make me proud, it will make my parents proud, right? तो उससे क्या होगा? वो अगर हम पे प्राउड फील करेंगे तो उससे क्या होगा? It will make me happy, है ना? सो अगर हमारे पेरेंट्स हम पे प्राउड फील करते हैं तो उससे क्या होता है? वो हमें खुशी देता है। सो एक और वाई का हमें आंसर मिला, that is to be happy. हम चाहते थे कि हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स हों और हम उनके साथ खूब खेलें। क्यों? खेल के क्या होगा? Because that will make me happy, right? So जब हम बड़े हुए थोड़े से तो भी हम जो भी कर रहे थे that was to make me happy. चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब बोर्ड्स आ रहे हैं। बोर्ड्स में हम चाहते थे कि हमारे बहुत अच्छे परसेंटेज आए, 90s में परसेंट आए, 95 अबव आए। क्यों? कुछ लोगों के ड्रीम्स थे, एस्पिरेशंस थे कि उन्हें बहुत अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेना है, या कुछ लोग कंपटीशन के लिए तैयारी करना चाहते थे और वो चाहते थे कि वो कंपटीशन उनका क्रैक हो जाए। जैसे वो IIT में जाना चाहते थे या डॉक्टर के लिए करना चाहते थे या जो भी है। सो क्यों चाहते थे? क्यों? Let's start questioning why. For example, मैं चाहती थी कि मैं CA बनूं, तो मैंने CPT दिया, क्लियर हो गया, वेरी गुड। उसके बाद IPCC हुआ, वो क्लियर हो गया, फिर CA final हुआ, वो क्लियर हो गया। अब CA बन गए। क्यों बनना चाहते थे? सभी लोग क्यों कुछ बनना चाहते हैं? सबके मन में एक यही होगा कि हाँ, हम इसलिए बनना चाहते हैं कि सोसाइटी में हमारी एक रेपुटेशन हो, हमें एक अच्छी जॉब मिले। ओके, उससे क्या होगा? अगर हम एक अच्छी जॉब करेंगे, अच्छी जगह काम करेंगे, तो उससे हमें पैकेज अच्छा मिलेगा। तो उससे क्या होगा? पैसों से क्या होगा? पैसे आएंगे तो हम कुछ चीज़ें खरीदेंगे, तो उन चीज़ों से क्या होगा? वो चीज़ें जब हमारे पास आएंगी तो उससे क्या होगा? उससे बस एक ही चीज़ होगी, that is to make myself happy, right? I guess सभी लोग मुझसे इस पॉइंट पर अग्री करेंगे।
कि हम जो भी लाइफ में अभी तक करते आ रहे हैं, जो भी हमने अभी तक किया है, उसका अगर आप एंड रिजल्ट देखेंगे तो वो एक ही निकलता है, that is to make myself happy. फिर हमारी लाइफ में स्पाउस आते हैं, हम शादी करते हैं, राइट? कभी कभी हम पहले से ही किसी को पसंद करते हैं और हमारे अंदर इच्छा होती है कि इन्हीं से शादी हो, तो ऐसा क्यों है? Because that will make me happy, right? फिर आगे फैमिली बढ़ती है या जो भी हम करते हैं वो सब क्या है? Again to make me happy. फिर हम चाहते हैं कि हमारा एक घर हो, क्यों हो घर? That will make me happy. हम चाहते हैं कि हमारी एक कार हो, हम उस कार को अपग्रेड भी करते रहते हैं कुछ कुछ सालों में, क्यों करते हैं? चलो कोई कहेगा कि मेरी नीड है, फैमिली एक्सटेंड हो रही है, नीड है, ओके, सो नीड है, फैमिली एक्सटेंड हो रही है, आपने नई कार ली, सो तो उस नीड को फुलफिल होने के बाद क्या होगा? Obviously that will make me happy, that will make me satisfied. So अगर आप देखें तो हमारा हर एक्शन, जो भी हम छोटे से छोटा एक्शन कर रहे हैं, उसके पीछे का जो वाई है, why we are doing what we are doing, is to make me happy. हम किसी दूसरे की खुशी के लिए कभी कुछ नहीं कर सकते, चाहे हम कितना भी सेल्फलेस एक्ट करें दूसरों के सामने, उसका एंड रिजल्ट यही होगा कि वो एक्शन मुझे ही खुशी देगा। अगर let's suppose कि आप बहुत सेल्फलेस हैं, आप दूसरों की हेल्प कर रहे हैं, तो आप ये देखिएगा कि जब आप दूसरों की हेल्प कर रहे हैं तो वो आपको खुशी देगा। तो एंड रिजल्ट किसी भी एक्शन का एक ही होता है, that is to make me happy. हम किसी भी तरीके से कुछ भी करके अपनी खुशी चाहते हैं। This is the end result of everything what we are doing and what we will do. यही एक वाई है, okay, that is we all are running behind happiness. अब हाँ, सबके पाथ अलग अलग हैं, सारी चीज़ें अलग अलग हैं, बट हर चीज़ का जो एक वाई है, that is to be happy.
Now let's again start questioning कि क्या हम जो कर रहे हैं वो सच में हमको खुशी दे रहा है? Is it really making me happy? And what is true happiness? आखिर ट्रू हैप्पीनेस है क्या? अब let's suppose कि मुझे एक कार बहुत पसंद है and I have been planning for past 5 years to buy that car. Okay, save भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं और फिर प्लान भी कर रहे हैं कि अब ये वाला मॉडल, ये वाली कार मुझे लेनी है। जब तक कार नहीं आई थी तब तक बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी और उस कार के लिए बहुत ज़्यादा इच्छा थी। अब मैं गई, मैंने वो कार ले ली, वो कार आ गई and I am so happy कि मैंने जो अपना एक इच्छा थी मैंने उसे पूरा कर लिया। अब मैं रोज़ उस कार को ड्राइव करके ऑफिस जा रही हूँ, मार्केट जा रही हूँ, घूमने जा रही हूँ। वो कार मुझे रोज़ बहुत हैप्पीनेस दे रही है। ये हैप्पीनेस कंटिन्यूड कब तक रहती है? आप सभी लोग सोचिए, एक हफ्ता, 2 हफ्ता, एक महीना, 2 महीना, ज़्यादा से ज़्यादा एक साल, वो भी बहुत कम होगा। सो इसके बाद क्या वो कार ड्राइविंग, क्या वो कार मुझे उतनी हैप्पीनेस देगी आगे? आप सभी लोग अपने एक्सपीरियंस से सोचें कि क्या वो मुझे अब उतनी हैप्पीनेस देगी? क्या वो लाइफ टाइम मुझे उतनी हैप्पीनेस देगी? नो। वो हैप्पीनेस धीरे धीरे कम होने लगती है और धीरे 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 डिमिनिश होने लगती है और धीरे धीरे गायब हो जाती है। और हमें अब लगता है कि चलो अब 5 साल हो गए, चलो अब इसे अपग्रेड कर लेते हैं, now I can afford to buy a better version. So वो कार जो मुझे एक पॉइंट पर इतनी खुशी दे रही थी, जो एक मेरा ड्रीम था, अब वो डिमिनिश हो गया, इनफैक्ट नेगेटिव हो गया। Now I am planning to dispose that off and I want a new car. And now my happiness is that कि जब वो एक अपडेटेड वर्जन या अपग्रेडेड कार आएगी तो वो मुझे ज़्यादा खुशी देगी, राइट? अगेन अब आप सोचिए, ये तो एक कार का एग्जाम्पल था। अब आप चलिए खाने पीने का एग्जाम्पल लेते हैं कि आपकी कोई एक बहुत फेवरेट चीज़ है, let's suppose कि केक है, ओके, आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, वो आपका फेवरेट है and you want to eat that whole cake. आप चाहते हैं कि वो आप पूरा केक खा लें, तो आपने खाना शुरू किया, फर्स्ट बाइट लिया, अमेजिंग, बहुत अच्छा लगा। सेकंड बाइट लिया, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। थर्ड बाइट लिया, आपको अच्छा लगा। धीरे धीरे आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप लेते जा रहे हैं बाइट, जो टेस्ट आपको फर्स्ट 2-3 बाइट्स में आया था वो टेस्ट नहीं आएगा।
वो हैप्पीनेस, वो सेटिस्फैक्शन जो आपको स्टार्टिंग में आया था वो नहीं आएगा, वो धीरे धीरे डिमिनिश होता जाएगा। और आपने अब पूरा केक खा लिया and you are completely full. अब किसी ने आपके सामने सेम वही केक ला के रख दिया और बोला है कि ये बिल्कुल फ्रेश बना है and it is more delicious than what you ate just now. क्या आप उस केक को खा पाएंगे? नहीं। आप कहेंगे कि अगर मैंने खाया तो मेरा पेट फट जाएगा, मुझे वॉमिट हो जाएगा। तो आप क्यों नहीं खा पा रहे हैं? अगर कोई चीज़ आपको इतनी ज़्यादा खुशी दे रही थी तो why can not that thing gives you continued happiness? वो क्यों डिमिनिश होने लगती है? और इकोनॉमिक्स में इसको बोलते हैं law of diminishing marginal utility. हो सकता है आप में से किसी ने इसको सुना भी हो। सो ये क्यों है? वो चीज़ एक पॉइंट पर इतनी ज़्यादा मुझे खुशी दे रही थी, वो खुशी कहाँ चली जाती है? एंड अगर कोई चीज़ जो हमारे सामने है वो पाने पर जो हमें इच्छा होती है, जो हमें खुशी होती है, जो सेटिस्फैक्शन मिलता है, वो कहाँ गायब हो जाता है कुछ दिन बाद? और अगर वो गायब हो जाता है तो क्या ये ट्रू हैप्पीनेस है? Is it the real happiness? आप खुद से क्वेश्चन करिए। आप किसी को बहुत चाहते हैं, बहुत ज़्यादा, और आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत अपने माँ बाप को समझा रहे हैं कि हमारी शादी करा दो। 5 साल तक रुके रहे, रुके रहे, रुके रहे और फाइनली माँ बाप अग्री हो गए और अब आपकी शादी हो गई। अब आप लोग बहुत खुश हैं कि finally we are married now. अब वो खुशी एक महीना, 2 महीना, एक साल, ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल, फिर उसके बाद नॉर्मल हो जाते हैं। उसके बाद ऐसा हो जाता है यार, यार बहुत गलत डिसीजन हो गया, नहीं की होती तो बेटर होता। तो एक हैप्पीनेस जो पीक पे था वो अब डिमिनिश हो गया और इनफैक्ट नेगेटिव हो गया। आखिर ऐसा क्यों होता है? और अगर ऐसा हो रहा है तो क्या वो चीज़ मुझे रियल हैप्पीनेस दे रही है? Is this happiness? Is this something what I am looking for? And is this the right place in which I am looking for? मतलब आप जहाँ पर खुशी ढूंढ रहे हैं, क्या ये सच में वो स्थान है जहाँ पर आपको खुशी मिलेगी?
सोच के देखिए, अगर रियल हैप्पीनेस होती तो it should increase with time, right? ये हमेशा बढ़ती जाती, ये क्यों कम हो जाती है और ये क्यों एक पॉइंट पर गायब हो जाती है, इनफैक्ट नेगेटिव हो जाती है? ऐसा क्यों होता है? और वो आखिर ऐसी क्या चीज़ है जो अगर हमें मिल जाए तो ये जो हमारी हैप्पीनेस है जिसके पीछे हम सब भाग रहे हैं, हमारा हर एक एक्शन उसी की तरफ है, उसी एक टारगेट के पीछे हम सब भाग रहे हैं, हैप्पीनेस। आखिर वो ऐसी क्या चीज़ है जो अगर हमें लाइफ में मिल जाती है तो हमें परमानेंट हैप्पीनेस देगी और एक ऐसी खुशी देगी जो हमेशा बढ़ती जाए, जो कभी डिमिनिश ना हो, जो कभी कम ना हो, जो कभी नेगेटिव ना हो। क्या कुछ ऐसी चीज़ सच में है? क्या हम ऐसी रियल हैप्पीनेस ढूंढ सकते हैं? क्या हम ऐसी रियल हैप्पीनेस पा सकते हैं? डेफिनेटली पा सकते हैं, बट उसके लिए पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना चाहिए कि हम अभी जिन चीज़ों के पीछे हैं टू बी हैप्पी, क्या वो सच में हमें रियल हैप्पीनेस दे रहे हैं? हमें अपनी लाइफ में पहले ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और इस चीज़ को एक्सेप्ट करना पड़ेगा that this is not real happiness, this is not real love, this is not true friendship, this is not real. जो भी, चाहे वो कितना अच्छा दोस्त हो, चाहे वो कितना आपसे प्यार करते हो, एक ना एक पॉइंट ऐसा आता है जब वो चीज़ कम हो जाती है, कभी कम हो जाती है, कभी बढ़ती है, कभी कम हो जाती है, कभी बढ़ती है। सो मे बी अब हम सभी के जीवन का ऑलमोस्ट आधा लाइफ स्पैन जा चुका है। अब जो भी बचा है उसमें आप इस चीज़ के बारे में सोचना शुरू करिए। सबसे पहला क्वेश्चन कि why am I doing what I am doing? मैं जो कर रहा हूँ या कर रही हूँ वो क्यों कर रही हूँ? और दूसरा कि इससे जो एंड रिजल्ट आएगा, इससे जो मुझे हैप्पीनेस मिलेगी, इससे जो मुझे सेटिस्फैक्शन मिलेगा, will that continue forever और नॉट? अगर वो कंटिन्यूड नहीं रहता है तो क्यों नहीं रहता है?
और अगर वो नहीं रहता है तो आखिर वो ऐसी क्या चीज़ है जो मुझे कंटिन्यूड हैप्पीनेस दे सकती है, जिसके पाने से मुझे कुछ और पाने की इच्छा ही ना रह जाए। जो हैप्पीनेस जब मुझे मिले तो मुझे किसी और चीज़ के बारे में कुछ सोचना ही ना पड़े। जो love जब मुझे मिले तब मुझे ऐसा लगे कि हाँ, अब ये एक ऐसा प्रेम है जो हर पल बढ़ेगा, इसके कम होने का कोई मतलब ही नहीं, या ये कम हो ही नहीं सकता। वो खुशी जो परमानेंट हो, हमेशा के लिए, सदा के लिए, और हर पल बढ़ती जाए। So if we start thinking like this, अगर आप थोड़ा सा इस चीज़ के बारे में सोचना शुरू करें, you will start getting the answers. You will start moving towards that one thing which can give you permanent happiness, which can give you forever bliss, which can give you unconditional, unlimited love, which can satisfy you forever, which can quench your thirst forever. Start questioning, what is that thing? वो क्या है? When you start questioning, you will start getting the answer. You will start finding the ways to reach that thing. You'll start connecting with that source. You'll start experiencing that infinite bliss. You'll start experiencing that unconditional love. You'll start to feel that you are moving towards something that is beyond words, that is beyond imagination, that is beyond our mind, that is beyond our intellect, that is beyond this body.
So start thinking. अपने अंदर उस थर्स्ट को बढ़ाइए, उस चीज़ की तरफ बढ़ने के लिए, उसको खोजने के लिए, उसको पाने के लिए, उसको अपना बनाने के लिए। And then you will see the real magic, the real bliss in your life. I hope कि शायद आपको कुछ समझ आया हो what I was trying to explain. Thank you so much for listening. अब सभी लोग अपने हाथों को आपस में रब करिए। Now very slowly keep your hands on your eyes and very slowly open your eyes.